विश्वविद्यालय अनुदान आयोग ने एक ही विधा या दो अलग विधाओं में एक साथ दो डिग्री कोर्स करने के एक प्रस्ताव को मंजूरी दे दी है। इससे जल्द ही छात्र एक साथ दो डिग्री कोर्स की पढ़ाई कर सकेंगे। हालाँकि इसमें से एक कोर्स नियमित पाठ्यक्रम के तहत होगा तो दूसरा degree course online distant learning course के ज़रिए किया जा सकेगा। UGC के सचिव रजनीश जैन ने गुरुवार को बताया कि हाल ही में भारत में छात्रों को दो डिग्री कोर्स एक साथ करने की इजाज़त देने वाले प्रस्ताव को हाल ही में आयोग की एक बैठक में मंजूर किया गया है। उन्होंने बताया कि इस संबंध में जल्द ही एक अधिसूचना जारी की जाएगी। UGC ने इस संबंध में पिछले साल वाइस चेयरमैन भूषण पटवर्धन की अध्यक्षता में एक पैनल का गठन किया है। एक ही विश्वविद्यालय या अलग अलग विश्वविद्यालयों में डिस्टेंट मोड, ऑनलाइन मोड और पार्ट टाइम मोड में पाठ्यक्रम निर्धारित किए गए हैं। UGC के अधिकारियों के अनुसार ये पहली बार नहीं है कि आयोग इस मुद्दे पर विचार कर रहा है। UGC ने वर्ष 2012 में इस मुद्दे पर एक कमेटी गठित कर इस संबंध में परामर्श भी किया था, लेकिन उसके बाद इस विचार को पीछे छोड़ दिया गया। उस समय की कमेटी की अध्यक्षता तब हैदराबाद यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर फुरमान कमर ने की थी। उन्होंने सिफारिश की थी कि एक छात्र जिसका यूनिवर्सिटी के नियमित डिग्री पाठ्यक्रम के लिए पंजीकरण हुआ है, वो साथ साथ एक अतिरिक्त डिग्री कोर्स भी कर सकता है, लेकिन वो कोर्स ओपन यूनिवर्सिटी या डिस्टेंट मोड में उसी विश्वविद्यालय या किसी अन्य विश्वविद्यालय से होना चाहिए। पैनल ने अपनी रिपोर्ट में कहा है कि एक साथ दोनों डिग्री कोर्स नियमित होने पर कई व्यवस्थागत, प्रशासनिक और शैक्षणिक दिक्कतें आ सकती हैं, इसलिए एक साथ दो नियमित डिग्री कोर्स करने की इजाज़त नहीं दी जाएगी। एक डिग्री पाठ्यक्रम के साथ एक छात्र एक अन्य डिग्री, पीजी डिप्लोमा या एक सर्टिफिकेट हासिल कर सकता है। कमेटी ने ये भी स्पष्ट किया है कि ये पाठ्यक्रम एक समय में अधिकतम दो ही हो सकते हैं, उन्हें एक साथ कई कोर्स करने की इजाज़त नहीं हो। इसी तरह की खबरों से अपडेट रहने के लिए देखते रहिए हमारा channel news and art. Like and share and subscribe करना ना भूलें। नमस्कार।